हेलो दोस्तों, हम हिंदी गद्य साहित्य का इतिहास कर रहे थे और उसमें हमारा टॉपिक था निबंध। आज हम 24 क्वेश्चन कर चुके थे, आज हम 25 क्वेश्चन से करेंगे। हमारा ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा निबंधकार ललित निबंधकार नहीं है? नहीं है पूछा है, तो इनमें से रामविलास शर्मा, कुबेरनाथ राय, विद्यानिवास मिश्र और हजारी प्रसाद द्विवेदी सभी ललित निबंधकार हैं, लेकिन रामविलास शर्मा ने ललित निबंधों के साथ साथ आलोचनात्मक निबंध भी लिखे हैं। तो हमारा आंसर इसमें से कुछ कुछ ये ठीक हो सकता है, लेकिन ये सभी ललित निबंधकार हैं। कुबेरनाथ राय, विद्यानिवास मिश्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित ललित निबंधकार माने जाते हैं। रामविलास शर्मा ने आलोचनात्मक निबंध तो लिखे ही हैं, पर ललित निबंधों की भी सृष्टि की है। अतः स्पष्ट है कि दिए गए विकल्प सभी उत्तर सही हैं। पत्रकारिता के स्तर से निबंध शैली को विकसित करने का प्रमुख लेखक कौन है? कौन किसने विकसित की थी? रामवृक्ष बेनीपुरी जी ने। रामवृक्ष बेनीपुरी काफी इंपॉर्टेंट लेखक हैं। पत्रकारिता के स्तर से निबंध शैली को विकसित करने वाले लेखकों में रामवृक्ष बेनीपुरी का नाम प्रमुख है। उनकी शैली में राष्ट्रीयता, भावुकता और ओजस्विता का मिला जुला रूप माखनलाल चतुर्वेदी का स्मरण दिलाता है। अर्थात जैसे माखनलाल चतुर्वेदी ने राष्ट्रीयता, भावुकता और ओजस्विता से भरे हुए लिखे हैं, लेख लिखे हैं, इसी प्रकार रामवृक्ष बेनीपुरी ने। इस प्रकार के निबंधों में विचार तत्व कम और भावावेग अधिक रहता है। गेहूं और गुलाब कब प्रकाशित हुआ? 1950 में। तथा बन तथा वंदे वाणी विनायके उन्नीस सौ सत्तावन में। वंदे वाणी विनायके कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ सत्तावन में। बेनीपुरी के प्रमुख निबंध संकलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वंदे वाणी वंदे वाणी विनायकनी इनमें से किसका निबंध संग्रह है? किनका निबंध संग्रह है ये? रामवृक्ष बेनीपुरी जी का। बाल मुकुंद गुप्त द्वारा रचित निबंध संग्रह का नाम क्या है? क्या नाम है? शिव शंभू के चिट्ठे। ये इनका काफी इंपॉर्टेंट निबंध संग्रह है। बाल मुकुंद गुप्त रचित निबंध संग्रह का नाम शिव शंभू के चिट्ठे हैं। ये चिट्ठे भारत मित्र में किस में प्रकाशित हुए? भारत मित्र में। और कब प्रकाशित हुए? 1904 से 5 में। ये तत्कालीन गवर्नर जनरल लॉर्ड कर्जन को संबोधित करके लिखे गए हैं, अर्थात लॉर्ड कर्जन पर ये कटाक्ष हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि लॉर्ड कर्जन पर कटाक्ष के रूप में कौन सा निबंध संग्रह शिव शंभू के चिट्ठे और किसके द्वारा लिखा गया है? बाल मुकुंद गुप्त के द्वारा। लेखक ने कर्जन के भारत विरोधी कारनामों पर ओज ओजपूर्ण, तीखी और व्यंग्यात्मक शैली से प्रहार किया है। शिव शंभू के चिट्ठे के लेखक कौन है? कौन है इनके लेखक? बाल मुकुंद गुप्त जी।
शिव शंभू का चिट्ठा इनके निबंधों का संकलन है। किनके निबंधों का संकलन है ये? बालमुकुंद गुप्त जी का। भो निबंध के लेखक कौन है? प्रताप नारायण मिश्र जी। प्रताप नारायण मिश्र के और अन्य निबंध भी देख लेते हैं। दांत भो वृद्ध वृद्ध धोखा कुसामंद आप नारी परीक्षा है द समझदार की मौत है बात मूछ जैसे साधारण विषयों पर भी चमत्कारपूर्ण और असाधारण निबंध किसने लिखे हैं? प्रताप नारायण मिश्र जी ने। इनके अन्य निबंध कौन कौन से, निबंध संग्रह कौन से हैं? प्रताप पीयूष निबंध, नवनीत और प्रताप समीक्षा, ये इनके क्या है? निबंध संग्रह। और ये क्या थे इनके निबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रताप नारायण मिश्र के निबंधों की प्रधानता विशेषता क्या है? क्या विशेषता इनकी? विनोद प्रियता। प्रताप नारायण मिश्र के निबंधों की प्रधानता विशेषता विनोद प्रियता है। इनकी शैली में एक प्रकार की मनमौजीपन है, उनकी कटुता नहीं है, उनमें कटुता नहीं है। विनोदपूर्ण वक्रता, बैसवाड़ी बोली, इनमें बोली कौन सी यूज की है? बैसवाड़ी की सहज ग्रामीण स्वच्छंदता ने इनकी शैली को अत्यंत सजीव बना दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिकार संबंधी रोचक निबंधों के रचनाकार कौन है? श्री राम शर्मा जी। शिकार संबंधी रोचक निबंधों के रचनाकार श्री राम शर्मा जी हैं। पर पंडित श्री राम शर्मा ने शिकार से संबंधित अनेक निबंध लिखे हैं। तो ये भी पूछा जा सकता है कि शिकार से संबंधित निबंध किसने लिखे हैं? श्री राम शर्मा ने। प्रसाद पंत और मैथिली शरण गुप्त नामक निबंध संग्रह किसका किसका है? दिनकर जी का। प्रसाद पंत और मैथिली शरण गुप्त रामधारी सिंह दिनकर की व्यवहारिकता समीक्षा संबंधी कृति है, न कि कोई निबंध संग्रह है। अपनी समीक्षा में इन्होंने आधुनिक कवियों में मैथिली शरण को सर्वश्रेष्ठ माना है। किसको श्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ माना है? मैथिली शरण गुप्त को। उनकी दृष्टि से मैथिली शरण जी ने आर्य संस्कृति को जगाया है, पराधीन देश को अपनी शक्ति की याद दिलाई है, इतिहास को काव्य रूप में रूपांतरित किया गया है। पंत जी का महत्व नवजागरण के आनंद और उल्लास को स्वर देने के कारण और प्रसाद जी दार्शनिकता, ज्ञान गरिमा, विद्या वैभव और कवित्व की समृद्ध साधना के कारण है। इनके अन्य निबंध संग्रह कौन कौन से हैं? मिट्टी की ओर, अर्धनारीश्वर, खड़ग और वीणा, मंदिर और राजभवन, कर्म और वाणी, हृदय की राह, ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से, और चाहिए किरण जगत को, चाहिए चिंगारी, दीपक की लो, दीपक की लो अपनी होर, हड्डी का चिराग, ये इनके निबंध संग्रह हैं, निबंध हैं। अर्धनारीश्वर निबंध के रचनाकार का नाम बताइए। अर्धनारीश्वर के निबंध के रचनाकार कौन है? रामधारी सिंह दिनकर जी।
निषाद बांसुरी की रचना विधा है। निषाद बांसुरी की रचना विधा कौन सी है? ललित निबंध। कुबेरनाथ राय द्वारा लिखित निषाद बांसुरी ललित निबंध है। इनका पहला निबंध संग्रह प्रिया नीलकंठी कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ अड़सठ में। इनके अन्य निबंध संग्रह कौन कौन से हैं? रस आखेटक ये कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ सत्तर में। गंध मादक मादन उन्नीस सौ बहत्तर में। विषाद योग उन्नीस सौ तिहत्तर में। पर्ण मुकुट उन्नीस सौ अठहत्तर में। महाकवि की तर्जनी उन्नीस सौ उनासी में। कामधेनु उन्नीस सौ अस्सी में। पत्थर मणि पुतुल के नाम उन्नीस सौ अस्सी में। मन पवन की नौका उन्नीस सौ बयासी में। किरात नदी के चंद्र मधु उन्नीस सौ तिरासी में। दृष्टि अभिसार उन्नीस सौ चौरासी में। त्रेता का वृहतराम उन्नीस सौ छियासी में। मराहल उन्नीस सौ तिरानवे में। उत्तर कुरु उन्नीस सौ चौरानवे में। वाणी का क्षीर सागर उन्नीस सौ अठानवे में। अंधकार में अग्नि शिखा उन्नीस सौ अठानवे। आगम की नाव दो हज़ार आठ में प्रकाशित हुए थे। कुबेरनाथ राय पहले माधुरी और विशाल भारत में वैचारिक निबंध लिखते थे। प्रिया नीलकंठी तथा निषाद बांसुरी किसके निबंध संग्रह है? किसके हैं? कुबेरनाथ राय के। ये अभी हमने इसकी व्याख्या देखी है। केवल छह निबंध लिखकर निम्नलिखित में से किस लेखक ने हिंदी जगत में ख्याति अर्जित की थी? किसने की थी? पूर्ण सिंह जी ने। इनका पूरा नाम अध्यापक पूर्ण सिंह है। सरदार पूर्ण सिंह आलोच्य युग द्विवेदी के श्रेष्ठ निबंधकार हैं। किस युग के ये? द्विवेदी युग के। इन्होंने कुल छह निबंध लिखकर आलोचकों का ध्यान आकृष्ट किया था। इनके निबंध नैतिकता, सामाजिक विषयों से संबंधित हैं। गद्य में आवेगशील व्यक्तित्व, व्यंजक व्यंजक का लाक्षणिक शैली का प्रयोग इनकी विशेषता है। कौन सी शैली का प्रयोग किया इन्होंने? लाक्षणिकता का। हिंदी साहित्य में सरदार पूर्ण सिंह की ख्याति किस रूप में हुई है? किस रूप में हुई है? एक निबंधकार के रूप में। सरदार पूर्ण सिंह का जन्म 17 फरवरी अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में पाकिस्तान के एबटाबाद नामक स्थान पर हुआ था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? पाकिस्तान में। हिंदी साहित्य में सरदार पूर्ण सिंह की ख्याति एक निबंधकार के रूप में हुई है। ये जो सरदार पूर्ण सिंह का टॉपिक Stet के एग्जाम में जो सिलेबस दिया उसमें भी लगा हुआ है और बिहार के सिलेबस में भी है, क्योंकि बिहार एस में भी है, क्योंकि इन्होंने शोध से संबंधित बहुत सारे लेख अंग्रेजी में लिखे हैं। हिंदी में इन्होंने कम ही लेख लिखे हैं। इसके अंदर महत्वपूर्ण फैक्ट देख लेते हैं। सरदार पूर्ण सिंह ने के प्रमुख कविता संग्रह कौन से हैं? खुले मैदान, खुले आसमानी रंग।
सच्ची वीरता, कन्यादान, पवित्रता, आचरण की सभ्यता, मजदूरी और मजदूरी और प्रेम। मजदूरी और प्रेम प्रेम इनका क्या है? एस के अंदर है और ये Stet के एग्ज़ाम के भी सिलेबस में दिया गया है। अमेरिका का मस्ताना योगी, वाल्ट विटमैन आदि इनके सभी निबंध का किसमें प्रकाशित होते थे? सरस्वती पत्रिका में, जिसका संपादन कौन करते थे? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। सरदार पूर्ण सिंह जी विख्यात हैं, किसके लिए विख्यात है? निबंधकार के रूप में। मजदूरी और प्रेम, मजदूरी और प्रेम शीर्षक निबंध के लेखक की एक एक रचना है, आचरण की सभ्यता। आचरण की सभ्यता निबंध के लेखक कौन है? अध्यापक पूर्ण सिंह जी। इनमें से कौन सा निबंध अध्यापक पूर्ण सिंह का नहीं है? नहीं है तो हम देख लेते कौन कौन से आचरण की सभ्यता इनका है। मजदूरी और प्रेम भी इनका है, कन्यादान भी इनका निबंध है, लेकिन गेहूँ और गुलाब किसका है? बेनीपुरी जी का। विक्रम उर्वशी की मूल कथा नामक निबंध के लेखक कौन है? कौन है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी। चंद्रधर शर्मा गुलेरी की उसने कहा था कहानी काफी इंपॉर्टेंट है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने कौन कौन से निबंध लिखे हैं? विक्रमोर्वशी की मूल कथा, अमंगल के स्थान पर मंगल शब्द, मारेसी मोही कुंठा कुंठाव तथा कछुआ धर्म आदि निबंध इन्होंने लिखे हैं। मारेसी मोही कुंठाव एवं कछुआ धर्म निबंध के लेखक कौन है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी। किस प्रकार के निबंधों में समास शैली प्रयुक्त हुई है? किस प्रकार के निबंधों में हुई है? विचारात्मक शैली वालों में। विचारात्मक निबंधों के प्रणयन प्रणयन में लेखकों ने समास तथा व्यास दोनों प्रकार की शैलियों का प्रयोग किया है। विषय प्रधान निबंधों को विवरणात्मक, वर्णनात्मक वर्णनात्मक, भावात्मक और विचारात्मक निबंधों के वर्गों में वर्गों में विभक्त किया जाता है। वर्णनात्मक और विवरणात्मक निबंध शैली की दृष्टि से बहुत करीब है। इनके प्रतिपादन की पद्धति में अंतर होता है। विचारात्मक निबंधों की प्रतिपादन की पद्धति को ध्यान में रखते हुए विश्लेषणात्मक तथा विवेचनात्मक निबंध भी कहा गया है। इस प्रकार के निबंधों को सूत्रात्मक वाक्य रचना की शैली वाला निबंध भी कहते हैं। कौन सी शैली का कहते हैं? सूत्रात्मक वाक्य रचना शैली का। यही समास शैली है। यही क्या है? समास शैली। प्रत्येक वाक्य के विचार होते हैं।
और एक वाक्य दूसरे वाक्य का पूरक होता है, अर्थात संक्षेप में व्यक्त किया जाता है कि इसके विपरीत व्यास शैली होती है। भावात्मक निबंधों में लेखक के भाव की तरंग होती है। किसकी तरंग होती है? भाव की तरंग होती है। किसी भी पूर्ण स्मृति, किसी प्राचीन कलाकृति, किसी स्मरणीय दृश्य, कल्पना कल्पना की उड़ान अथवा इसी प्रकार की किसी भावनापूर्ण प्रसंग से लेखक भावुक हो जाता है। इसके, इसमें भी धारा शैली, तरंग शैली नामक दो भेद किए गए हैं। इसके कौन कौन से भेद हैं? धारा शैली और तरंग शैली। ये भी पूछा जा सकता है कि कौन कौन से भेद हैं, धारा शैली और तरंग शैली। किस प्रकार के निबंधों में बुद्धि तत्व प्रमुख होता है? किस प्रकार के निबंधों में? विचारात्मक। विचारात्मक निबंधों में बुद्धि तत्व को और भावात्मक भावात्मक निबंधों में रागात्मक रागात्मक तत्वों की प्रधानता मिलती है। शैली तत्व सभी में समान रूप से समान रूप रूप में रहता है। वर्णनात्मक और विवरणात्मक दोनों ही प्रकार के निबंधों में कहीं विचारात्मकता तथा कहीं भावात्मकता की प्रधानता हो सकती है। विचारात्मकता एवं भावात्मकता का भी मिश्रण इनमें होता है। ये हमने निबंध के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम नाटक एवं एकांकी के बारे में देखेंगे। यदि आपने कोई वीडियो नहीं देखी है तो Playlist में जाकर या चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। Thank you for watching.